दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके Bsc 3rd Year biotechnology से जुड़े हुए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं और हमारा आज का टॉपिक है Plant Tissue Culture, जिसे हिंदी में हम पादप ऊतक संवर्धन कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे कि Plant Tissue Culture होता क्या है और Plant Tissue Culture technique से जुड़े हुए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टर्मिनोलॉजी है उन सभी टर्मिनोलॉजी को अच्छे से समझेंगे ताकि आपको Plant Tissue Culture technique अच्छे से समझ में आ जाए। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Plant Tissue Culture technique होता क्या है। Plant tissue culture is a technique of growing plant cells, tissue, organs, seeds और other plant parts on artificial nutrient medium in a controlled environment. यानी कि जो Plant Tissue Culture technique है यह एक ऐसी टेक्निक है जिसके माध्यम से हम पौधों के कोशिकाओं, ऊतक, अंग, बीज या फिर अदर पौधों के जो पार्ट है उन्हें हम प्रयोगशाला में एक नियंत्रित वातावरण में या फिर कह सकते हैं कि एक आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट में पौधों के उन पार्ट को पोषक पदार्थ पर उगाया जाता है और इस तरह से नए पौधों का निर्माण किया जाता है और यही टेक्निक कहलाती है plant tissue culture technique. The possibility of regenerating an entire plant from a single or or few non-zygotic cell was proposed by Gottlieb and Haberlandt in 1902. तो सबसे पहले गोलबेट और हैबर्टलैंड ने क्या किया कि पौधे के बहुत छोटे से भाग या फिर कह सकते हैं एक सिंगल सेल से या फिर यह भी कह सकते हैं कि नॉन जाइगोटिक सेल से पूरे पौधे का निर्माण किया। तो इस तरह से टिश्यू कल्चर टेक्निक के डिस्कवर करने का श्रेय जाता है हैबर्टलैंड को, इसलिए हैबर्टलैंड को फादर ऑफ टिश्यू कल्चर कहते हैं। तो अभी हमने जाना कि टिश्यू कल्चर टेक्निक क्या होते हैं, टिश्यू कल्चर टेक्निक के क्या प्रोसेस है, टिश्यू कल्चर टेक्निक को हम कैसे फॉलो करते हैं, कैसे टिश्यू कल्चर टेक्निक कंप्लीट होता है, उसको जानने से पहले पहले हम समझते हैं कि टिश्यू कल्चर टेक्निक में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टर्म आएंगे। अगर वो इंपॉर्टेंट टर्म हम समझ जाते हैं तो हमें टिश्यू कल्चर टेक्निक का जो प्रोसीजर है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहला टर्म है यहाँ पर टिश्यू, जिसे हम बोलते हैं ऊतक। Such a group of cell in the body of a organism which have the same origin and perform a specific function. यानी कि जो ऊतक होता है किसी भी जीव के शरीर में कोशिकाओं का एक समूह होता है, या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि कोशिकाओं के समूह को हम ऊतक कहते हैं। और इनकी जो उत्पत्ति होती है और इनके जो कार्य होते हैं वो प्रायः समान होते हैं।
अब चलते हैं सेकंड टर्म की ओर, जो कि है Explant, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं कर्तोतक। तो जैसा कि पीछे हम लोगों ने पढ़ा कि टिश्यू कल्चर टेक्निक में हम क्या कहते हैं कि पौधों के किसी भाग को लेकर उसे हम कंट्रोल इन्वायरमेंट में ग्रो कराते हैं और नए पौधों का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर बात आई थी पौधों के किसी भाग को, तो पौधों का जो हम भाग लेते हैं वही भाग कहलाता है Explant. तो यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है it can be any portion of the shoot, leaves, roots, flower और सेल फ्रॉम ए प्लांट। तो Explant जो है वह पौधे का कोई भी भाग हो सकता है, चाहे वो रूट हो, सूट हो, लीफ हो या फिर कोई भी सेल हो। परंतु यहाँ पर एक कंडीशन है कि जो Explant होंगे, यानी कि जो पौधे का जो पोर्शन होगा वह सदैव एक जीवित कोशिका होनी चाहिए, यानी कि वो हमेशा एक लिविंग सेल या फिर लिविंग टिश्यू होना चाहिए। इसके अलावा Explant से जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है कि जो भी हम प्लांट का पोर्शन यूज़ कर रहे हैं वह डिजीज़ फ्री होना चाहिए, यानी कि उसमें न तो कोई बैक्टीरियल डिजीज़ हो न फिर कोई वायरल डिजीज़ हो। अब चलते हैं तीसरे टर्म की ओर, जो कि है in vitro, जिसे हिंदी में बोलते हैं पात्रे संवर्धन। तो in vitro क्या होता है? The method of doing any reaction in the test tube in the laboratory is called in vitro. यानी कि जब भी कोई अभिक्रिया या फिर कोई भी संवर्धन हम प्रयोगशाला में टेस्ट ट्यूब में करते हैं तो इस विधि को कहते हैं हम पात्रे संवर्धन, और इंग्लिश में इसे बोला जाता है in vitro. तो यहाँ पर याद रखिएगा कि जब भी हम कोई लिविंग सेल या फिर किसी ऑर्गेनिज्म को किसी भी प्रयोगशाला में या फिर कह सकते हैं किसी भी लैब में ग्रो कराते हैं तो यही टेक्निक कहलाती है in vitro. जैसा कि आप सभी ने टेस्ट ट्यूब बेबी के बारे में सुना होगा, तो जो टेस्ट ट्यूब बेबी है यह एक in vitro फर्टिलाइजेशन का ही रूप है। तो आइए चलते हैं अगले टर्म की ओर। तो अगला टर्म है क्लोन। तो क्लोन के बारे में हम सभी जानते हैं, a new plant obtained from a plant that is generally hundred percent identical to the mother plant and which does not originate by fertilization. यानी कि एक पौधे से प्राप्त किया गया वह नया पौधा जो कि अनुवांशिक रूप से हंड्रेड परसेंट अपनी जो मातृ पौधे हैं उसके समान होता है और जिसका उद्गम जो हुआ है, यानी कि जिसका उत्पत्ति जो हुआ है वह निषेचन से न हो, अर्थात जितने भी क्लोन बनाए जाते हैं वह निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन के द्वारा नहीं बनाए जाते। अब चलते हैं अगले टर्म की ओर। अगला टर्म है Callus. बड़ा ही इंपॉर्टेंट टर्म है और इसको समझना जरूरी है। तो Callus होता क्या है? When plant cell and tissue are grown on nutrient material and undivided and identified shaped cell group is formed, which when culture again form a new plant. कहने का मतलब है कि पौधों की कोशिकाओं व ऊतक को जब हम पोषक माध्यम में रखते हैं, यानी कि Culture Medium पर रखते हैं या फिर कह सकते हैं उगाते हैं, तो एक अविभाजित तथा अनिश्चित आकार की कोशिकाओं का एक समूह बनता है जिसे हम पुनः कल्चर कर सकते हैं और एक नए पौधे का निर्माण कर सकते हैं। तो ये जो अनडिफाइंड अनडिवाइडेड कोशिकाओं का जो ये समूह होता है, इस समूह को ही हम कहते हैं Callus. तो शॉर्ट में आप इसे इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं, irregular mass of cell is called callus. आइए चलते हैं अगले टर्म की ओर, जो कि है कल्चर मीडिया यानी कि पोषक पदार्थ। An artificially prepared substance use for cultivation of plant tissue is called culture media, यानी कि पादप ऊतकों को संवर्धन करने हेतु उपयोग किए जाने वाला जो कृत्रिम पदार्थ होता है या फिर कृत्रिम पोषक पदार्थ होता है, उसे हम कल्चर मीडिया कहते हैं। तो किसी भी कल्चर मीडिया के निम्नलिखित घटक होते हैं, जैसे कि अगार अगार, प्लांट हार्मोन्स में अगर हम बात करें ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, इसके अलावा inorganic salt, antibiotics, vitamin, glucose. तो ये सभी कंपोनेंट जो होते हैं किसी भी कल्चर मीडिया में देखने को मिलते हैं। आइए चलते हैं प्लांट टर्मिनोलॉजी से जुड़े हुए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर, जो कि है Totipotency, जिसे हिंदी में बोलते हैं पूर्ण सशक्तता। तो Totipotency होता क्या है? The genetic ability of any cell due to which it is capable of producing a complete plant is called totipotency. यानी कि किसी भी पौधे की कोशिका का वह अनुवांशिक क्षमता जिसके कारण वह एक पूरे पौधे का निर्माण कर सकता है, तो उस कोशिका की इसी क्षमता को हम बोलते हैं Totipotency. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब plant tissue culture technique का हम यूज़ करते हैं तो हम किसी भी पौधे का कोई पार्ट लेते हैं, तो जो पार्ट लेते हैं वही पार्ट क्या करता है, आगे चलकर एक कंप्लीट प्लांट का फॉर्मेशन करता है। तो कंप्लीट प्लांट का जो फॉर्मेशन कर रहा है उसकी एक क्या है, जेनेटिकल एबिलिटी है, उसकी एक अनुवांशिक क्षमता है और उस अनुवांशिक क्षमता के कारण ही वो पूरे पौधे का निर्माण कर दे रहा है और उसकी इसी क्षमता को ही हम कहते हैं totipotency. Totipotency was discover by G Haberlandt in 1902। तो पूर्ण सशक्तता को खोजने वाले वैज्ञानिक थे जी हैबरलैंड, जिन्होंने 1902 में इसकी खोज की थी। अब चलते हैं अगले टर्म की ओर। अगला टर्म है राइजोजिनेसिस। तो राइजोजिनेसिस दो वर्ड से मिलकर बना है। राइजो मतलब होता है रूट और जिनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन, यानी कि formation of root by callus obtained from tissue culture on nutrients material is called rhizogenesis. तो कहने का मतलब ये है कि पोषक पदार्थ पर ऊतक संवर्धन से प्राप्त जो Callus होता है, उस Callus में जो रूट का निर्माण होता है यही प्रोसेस कहलाता है rhizogenesis. This is due to the high amount of auxin. तो ये तभी पॉसिबल होता है जब उस न्यूट्रिएंट मीडिया में ऑक्सिन प्लांट हार्मोन्स की मात्रा अधिक होती है। तो आइए चलते हैं अगले टर्मिनोलॉजी की ओर, जो कि है कैलोजिनेसिस। तो कैलोजिनेसिस भी दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है। पहला है कैलोन जिसका मतलब होता है सूट, और जिनेसिस जिसका मतलब होता है फॉर्मेशन। तो कैलोजिनेसिस को हम कुछ इस तरह से परिभाषित कर सकते हैं, formation of stem by the callus obtained from tissue culture on nutrient material is called caulogenesis. कहने का मतलब यह है कि पोषक पदार्थों पर ऊतक संवर्धन से प्राप्त Callus द्वारा तने का जो निर्माण होता है, यही प्रक्रिया कहलाती है caulogenesis. This is due to the higher amount of cytokinin. तो जो न्यूट्रिएंट्स मीडिया होती है, उस न्यूट्रिएंट्स मीडिया में प्लांट हार्मोन साइटोकाइनिन की मात्रा अधिक होती है, तभी सूट का फॉर्मेशन होता है। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा, जब ऑक्सीन की मात्रा अधिक होती है तो वहाँ पर रूट का फॉर्मेशन अधिक होता है, और जब साइटोकाइनिन की मात्रा अधिक होती है तो वहाँ पर सूट का फॉर्मेशन होता है। तो दोस्तों, यहाँ पर आपने टिश्यू कल्चर टेक्निक से जुड़े हुए जितने भी टर्मिनोलॉजी थे उनके बारे में जाना। यदि आप चाहते हैं कि मैं किसी टर्मिनोलॉजी पर डिटेल में वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ उस टर्मिनोलॉजी का नाम हमें कमेंट करके बताइएगा और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उस टर्म पर एक डिटेल में वीडियो बनाऊं। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।